चलो बच्चा लोग, we have to move forward. Accounts का हमारा सिलेबस चल रहा है। एक बार हम लोग क्या करेंगे आगे बढ़ने के पहले, एज यूजुअल तुमको पता है हार्दिक भैया रिवाइज कराए बिना आप चैन से बैठेंगे नहीं हमारा, तो एक बार हम लोग रिवीजन करेंगे। तुम्हारा मैंने क्या किया तुमको बता दिया था एक बार। अच्छा एक second, basically I have to check. पिछले वीडियो में बच्चे बता रहे थे कुछ साउंड का इशू हो गया था। हाँ मैंने भी चेक किया था वीडियो में, कुछ तो साउंड का इशू था पिछले वीडियो में, सो इसलिए I just check it out, check it out. हाँ अभी सब कुछ सही चल रहा है। तो देखो पिछले वीडियो में मैंने तुमसे कुछ बेसिक बात किया था। एक तो सबसे पहले एक थोड़ा थोड़ा हम लोग बेसिक को रिवीजन करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भैया what do mean by accounting. तो अकाउंटिंग मतलब क्या होता है? Recording of transaction in a chronological order, है ना। तो ये क्या होती है हमारी अकाउंटिंग, ठीक है। और ये बेसिकली अकाउंटिंग का एक पोर्शन है जिसको हम क्या बोलते हैं, बुक कीपिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Book keeping. एक बार हम आपको रिवाइज कराए शॉर्ट में। देखो तुम लोग इंटर में आ चुके हो, मेरे को पता है तुम लोग को ये सारी चीजें तुम भैया इलेवेंथ में सुने थे, फिर ट्वेल्थ में सुने, फिर उसके बाद फाउंडेशन में आप सुनाए, फिर हम इंटर में सुना रहे हो। क्या करूं यार, सुनाना पड़ता है यार, तुम लोगों की बहुत चिंता है मेरे को। अब तुम लोगों को मैं मल्टीपल टाइम्स रिवाइज लेकर आता हूँ ताकि तुम्हारे दिमाग में मेरे जैसे फीड हो जाए, जैसे मेरे दिमाग में हर चीजें फीड हो गई वैसे तुम्हारे दिमाग में फीड हो जाए। इसलिए मल्टीपल टाइम्स मेरे को तुम लोगों के ऊपर भरोसा नहीं, तुम लोग घर बैठ के रिवाइज करते हो, ठीक है, तुम लोग पढ़ते हो पर रिवीजन नहीं करते हो, पता है, इसीलिए एग्जाम टाइम में तुमको रिवीजन याद आता है। तो देखो बुक कीपिंग के अंदर, book keeping is a basically a part of accounting, ठीक है। ये बुक कीपिंग होता है, ये अकाउंटिंग होता है, है ना, और ये क्या होता है, अकाउंटेंसी होता है। सबसे बड़ा पोर्शन कौन सा होता है भैया, अकाउंटेंसी होता है, है ना। तो ये अकाउंटेंसी होता है तुम्हारा सबसे बड़ा पोर्शन, ठीक है। तो बिग बुक कीपिंग के अंदर हम क्या करते हैं, सबसे पहले रिकॉर्डिंग करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। बुक कीपिंग के अंदर क्या दो कार्यक्रम होता है, recording of transaction and classification of transaction, ठीक है। तो रिकॉर्डिंग मतलब क्या, मतलब भैया अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, अकाउंटिंग का मतलब हिसाब किताब करना। अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, हिसाब किताब करना। क्योंकि हमारी मेमोरी इतनी एट पार नहीं है कि हम लोग आज हुआ, जैसे मैं तुमसे पूछूंगा बताओ पिछले हफ्ते इसी दिन, आज कौन सा डे है, आज मान लो चलो मंडे है, तो पिछले हफ्ते, पिछले हफ्ते मंडे को क्या खाए थे बताओ सुबह, तुम नहीं बता पाओगे। क्यों नहीं बता पाओगे? क्योंकि भैया हमारा दिमाग जो है क्या करें, ऐसा है, हमारा ब्रेन ऐसा डिजाइंड है कि हम लोग मल्टीपल टाइम चीजों को रिवाइज नहीं करें तो हम भूल जाते हैं। तो हम लोग इतने सारे डेटा, इतनी सारे ट्रांजेक्शन जो हमारे बिजनेस के अंदर होते हैं उसको हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, तो इसलिए हम एक बुक के अंदर लिख के रख लेते हैं, तो that is recording, ठीक है। फिर होता है क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन क्या होता है? क्लासिफिकेशन मतलब सेम नेचर के ट्रांजेक्शन को एक जगह पे इकट्ठा करके रख देना, ठीक है, that is classification, ठीक है। फिर अकाउंटिंग के अंदर क्या होता है, समराइजिंग, समराइजिंग एंड इंटरप्रिटेशन, ठीक है। तो अकाउंटिंग, अकाउंटिंग के अंदर क्या होता है, समराइज करते हैं हम रिकॉर्ड को। समराइज मतलब trading and profit and loss account और बैलेंस शीट बनाना, और in case of manufacturing concern मैन्युफैक्चरिंग accounts को बनाना, ठीक है। तो ये कार्यक्रम हमारा कहाँ होता है? अकाउंटिंग के अंदर। बेसिकली अकाउंटिंग का मोटो क्या है? अकाउंटिंग का मोटो है कि पूरे साल जो बिजनेस ने काम किया है तो बिजनेस में क्या प्रॉफिट हुआ है या क्या लॉस हुआ है इसको पता लगाना, प्लस फाइनेंशियल पोजीशन का पता लगाना बिजनेस की। बिजनेस की जो फाइनेंशियल पोजीशन होती है, इसका मतलब बिजनेस के पास कितनी एसेट्स है और कितनी लायबिलिटीज है उसका पता लगाना। बट the point is भैया हमको एसेट और लायबिलिटी का तो मतलब ही नहीं पता है, आप ये तो हमको बताए नहीं, तो बस अब बताने वाला हूं आपको। वैसे तुम लोगों को पता होगा पर जिनको नहीं पता है मैं उनकी बात कर रहा हूं। तो हमने पढ़ा था एक इवेंट हैपन होता है। इवेंट दो तरीके का हो सकता है, whether it may be related to economical और सोशल मोटिव। मोटिव क्या है उससे हमको पता चलता है कि इवेंट इकोनॉमिकल है या सोशल है। जैसे मैं अपनी दिली इच्छा से यूट्यूब में फ्री में पढ़ाता हूँ, ठीक है, मैं बहुत सारी चीजें काम की चीजें फ्री में डालता हूँ यूट्यूब में, और आगे भी मेरे बड़े टारगेट से फ्री में मतलब एक ऐसा सिस्टम बना देना है। देखो एक जब एडिक्वेट अमाउंट ऑफ अर्निंग हमारी हो जाएगी ना, तो उसके बाद हमको ऐसा लगेगा कि पैसा लेके तो नहीं जाएंगे मरने के बाद, मरने के बाद अपने कब्रों में पैसा भर के तो नहीं जाएंगे, तो उससे अच्छा भाई कुछ अच्छा काम ही कर ले, सोशल वर्क ही कर ले, तो जिससे हमको दिल को सेटिस्फेक्शन मिलता है। एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद पैसा कुछ नहीं रह जाएगा, उसके बाद दिल को सेटिस्फेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो वो हमारा सोशल काम होता है। इकोनॉमिकल काम क्या होता है? जिससे हम लोग पैसा कमाना चाह रहे हैं, जिससे हम लोग पैसा कमाना। जैसे मान लो मैं अपने लोकल लेवल पे पेड कोचिंग प्रोवाइड करता हूँ, या तुम लोग जो मेरी ये गूगल ड्राइव की क्लासेस ली हो, इसमें तुमको पैसा लिया था तुमसे, हाँ पैसा कम लिया हूँ, ठीक है, क्यों? क्योंकि भाई सारे बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते दस हजार की क्लासेस, तो मैंने पैसे कम लिए, ठीक है, मैंने बहुत कम इकोनॉमिकल अमाउंट लिए, लेकिन और वो इकोनॉमिकल अमाउंट क्यों? कॉस्ट कवर करने के लिए, जितना कॉस्ट मेरे को लग रहा है उतना कवर करने के लिए, ठीक है। तो ये क्या है मेरा, ये इकोनॉमिक मोटिव है मेरा। इकोनॉमिक मोटिव मतलब देखो तुम लोग बोलोगे भैया कम पैसा ले रहे हो, पर वो नहीं, पैसा ले रहा हूं ना तो इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन है। तो ऐसा इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन जिसमें मनी आ जाए, जिसमें मनी का इन्वॉल्वमेंट हो जाए, तो उसको मैं क्या बोलता हूँ? ट्रांजेक्शन बोलता हूँ। क्या बोलता हूँ? ट्रांजेक्शन। और वो भी कैसा ट्रांजेक्शन? फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, ठीक है, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, ठीक है। और बाकी सारी बातें मैंने की थी, है ना। समराइजिंग के अंदर हम लोग क्या क्या बनाते हैं, एसेट का मतलब ओनर्स फंड, बोरोवर्स फंड के बारे में मैंने कुछ कुछ तुम लोग को बताया था। चलो अब इन डेप्थ चर्चा हम करने वाले थे बेसिक टर्म्स ऑफ अकाउंटिंग के अंदर। तो सबसे पहले मैंने बात की थी ट्रांजेक्शन के ऊपर। तो ट्रांजेक्शन क्या होता है? ट्रांजेक्शन भैया ऐसा कोई भी इवेंट जो मॉनेटरी टर्म्स से बिजनेस से रिलेटेड होता है, that is what transaction, ठीक है। गुड्स और सर्विस मतलब क्या होता है? धंधे का सामान। तो भाई थोड़ा सा उस टाइम वॉइस ड्रॉप हुई थी उस वीडियो में, तो इसलिए एक बार और मैं रिपीट कर देता हूं कि मान लो मैंने जनरल स्टोर खोल ली, जनरल स्टोर खोल ली, किराने की दुकान खोल ली, और मैंने किराने की दुकान खोली, उसमें मस्त मैं एक फ्रिज लगाया जिसके अंदर मैं कोल्ड ड्रिंक रखता हूँ, और बहुत सारे ये छोटे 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 बहुत सारे सामान मैं उधर बेचता हूँ। मेरे बाजू में एक इलेक्ट्रॉनिक की दुकान है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक दुकान है, उसके दुकान में भयंकर सारे फ्रिज व्रिज टीवी वीवी सब लगा हुआ है, है ना। तो मेरा एक स्टूडेंट, मेरा एक स्टूडेंट आया, मेरे दुकान आ रहा था, यहाँ से चलते चलते मेरे दुकान आ रहा था, ठीक है, तो उसको मेरे पास ही आना था, क्यों? क्योंकि उसको मेरे दुकान से सामान खरीदना था। क्या खरीदना था? फ्रिज खरीदना था। तो वो इस इलेक्ट्रॉनिक दुकान के अंदर गया, बोला भैया फ्रिज कितने का? बोला बारह हजार रुपए का फ्रिज है, सैमसंग कंपनी एक नंबर, ठीक है, सैमसंग से कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहा हूं ना मैं, सैमसंग कंपनी एक नंबर फ्रिज, ठीक है। पर ये बोला नहीं मैं तो हार्दिक भैया से लूंगा, हार्दिक भैया से मैं ट्यूशन पढ़ता हूँ, मेरे को सामान हार्दिक भैया की दुकान से लेना है, ठीक है, हार्दिक भैया मेरे को डिस्काउंट भी दे देंगे। वो मेरी दुकान में आ गया, बोला भैया फ्रिज दे दो। मैं बोला पागल है क्या? बोले कैसे?
कैसे भैया मेरे को फ्रिज खरीदना है आपसे? तो मैं बोला पागल फ्रिज व्रिज नहीं बेचता मैं, ये मेरा एसेट है। तेरे को जो इधर जो मेरे को जनरल स्टोर में ता-, दाल चावल मतलब जो ते ग्रेन्स मिलते हैं मेरे यहाँ, जो मेरा कुरकुरे लेस का पैकेट वैकेट मिलता है, मतलब जो एक बेसिक सामान जनरल स्टोर में जो एक बेसिक सामान मिलता है वो सामान तू मेरे से खरीद लेना, ये फ्रिज तो मेरा एसेट है, ये फ्रिज मैं बेचने के लिए नहीं रखा हूं। तो बोले भैया क्या बात कर रहे हो आप, आपके बाजू वाला दुकान वाला तो फ्रिज बेचने के लिए रेडी है, आप क्यों नहीं बेच रहे हो? तो मैं बोला बेटा उसके लिए फ्रिज उसके धंधे का सामान है, उसके लिए उसके फ्रिज धरती का सामान है भाई और बहनों, समझ रहे हो? उसके लिए फ्रिज क्या है, धंधे का सामान है। तो वो अपने उसको क्या बोलता है, गुड्स बोलता है या फिर उसको वो स्टॉक बोलता है, ठीक है। और मेरे लिए ये फ्रिज क्या है, मेरे लिए ये फ्रिज जो है वो फिक्स्ड एसेट्स है। फिक्स्ड एसेट्स के ऊपर मैं बस अभी दो मिनट में चर्चा करने वाला हूँ फिक्स्ड एसेट के ऊपर। तो समझे, तो गुड्स क्या होता है, धंधे का सामान। धंधे का सामान क्या होता है, जो मैं बेचने के लिए रखता हूँ, जो मैं बेचने के लिए रखा हूँ दैट इज माई गुड्स, धंधे का सामान, ठीक है। तो दैट इज समथिंग। प्रॉफिट मतलब मैं बताया था जो तुमको धंधे से प्रॉफिट होता है, है ना, मतलब तुम्हारी जब इनकम ज्यादा होती है और एक्सपेंसेस कम होते हैं। एक्सपेंस मतलब होता है खर्चा, इनकम मतलब होता है जो मैं कमाता हूं, रेवेन्यू। तो जो मैं कमाता हूं वो अगर मेरा ज्यादा है और जो मेरे खर्चे कम है तो मुझे प्रॉफिट होता है। अगर मेरे खर्चे ज्यादा हो गए और मैं कमा कम रहा हूं तो मेरा लॉस होता है, ठीक है। तो वो चीज होता है। अब मैं बात करने वाला हूं फाइनली एसेट के ऊपर। तो एसेट का एक बोलते हैं उसको, आ, क्या बोलते हैं उसको, फॉर्मल भाषा में डेफिनेशन पढ़ लो, बाकी एसेट का मतलब तो हम आपको देसी भाषा में ही बताएंगे। तो asset is a source owned by the business with the purpose of owning it for generating future profit, ठीक है। इट मे बी टेंजिबल और इनटेंजिबल। तो मेन वर्ड जो आपको याद रखना है वो ये कि एसेट की कैपेबिलिटी होती है कि वो मुझे future earning capacity. What do you mean by asset? अगर मैं आपसे पूछूंगा कि बेटा मुझे आप बताओ what do you mean by asset, तो आप बोलोगे भैया एसेट, एसेट का मतलब होता है कि जो मेरी फ्यूचर अर्निंग कैपेसिटी होती है, फ्यूचर अर्निंग कैपेसिटी। एसेट क्या डेवलप करती है, आपकी फ्यूचर अर्निंग कैपेसिटी, मतलब आप फ्यूचर में जो बिजनेस में प्रॉफिट कमाओगे किधर से कमाओगे, एसेट से कमाओगे। समझ में आ रही है बात मेरी? एसेट से कमाओगे। तो दैट इज समथिंग कि आपको फ्यूचर में जो प्रॉफिट कमाने में हेल्प करेगा वो क्या कहलाता है, आपका एसेट कहलाता है। क्लियर हुई मेरी बात? ठीक है। ये टेंजिबल और इनटेंजिबल दोनों हो सकता है, ये करंट नॉन करंट भी हो सकता है। भैया कितने टाइप्स बताओगे? देखो एसेट्स, पहले मैं बाइफर्केशन बता रहा हूं, फिर आपके ऊपर मीनिंग के ऊपर चर्चा करेंगे हम। कोई भी बच्चा फॉरवर्ड करके वीडियो को नहीं देखेगा, बिल्कुल रेस्ट्रिक्टेड आपको फॉरवर्ड करके नहीं, पर अगर आपको आता है तो आप इस वीडियो को 1.5 की स्पीड में देख सकते हैं, अगर आपको आता है तो ठीक है, और नहीं आता है तो, तो आप नॉर्मल स्पीड में ही देखेंगे। एसेट कैन बी टेंजिबल और intangible. Further it is divided into the current asset और नॉन करंट एसेट।
ठीक है। और वैसे इनटेंजिबल में भी देखो, it may be a current asset और अ नॉन करंट एसेट, ठीक है। अब समझना मेरी बात को, एसेट का मतलब क्या होता है भैया? फ्यूचर अर्निंग कैपेसिटी। मतलब एक बात बताओ मेरे को, क्या मेरे पास ये लैपटॉप है, ये देखो यहाँ पड़ा रहता है मेरा लैपटॉप रिकॉर्डिंग करते टाइम, ठीक है। तो ये मेरा लैपटॉप है, यहाँ मेरा आईपैड है, ये देखो ये एप्पल पेंसिल, ये पेंसिल है, पता है, ये देखो ये पेंसिल से मैं लिखता हूँ ना, तुम लोग को विश्वास नहीं होगा, पेंसिल आठ हजार की है। अमेज़न में जाके सर्च करना एप्पल पेंसिल, आठ हजार की पेंसिल है ये, ठीक है। ये जो कैमरा जिसमें मैं देख रहा हूँ वो कैमरा लगा हुआ, उसके नीचे ट्राइपॉड लगा हुआ। वैसे तुम लोग मेरी जय जुगाड़ वाली वीडियो अगर यूट्यूब में देखे हो, ठीक है, यूट्यूब में अगर मेरे को फॉलो करते हो, है ना, तो तुमको पता चला होगा मेरा क्या रिकॉर्डिंग का सेटअप रहता है। तो मेरे को एक बात बताओ, जो फर्नीचर है, ये जो चेयर जिसमें मैं बैठा हूँ, बताओ एक दो महीने के लिए, एक साल के लिए, या दो तीन चार साल चल सकता है? ये सारी चीजें चल सकती है कि नहीं? चलो इलेक्ट्रॉनिक्स का भरोसा नहीं, पर फिर भी चलती है ना, तीन चार साल चलेगी कि नहीं चलेगी? तो ये सारे मेरे एसेट्स हैं। क्यों? क्योंकि भाई एक बार मैं इनको खरीद लिया, बड़ा अमाउंट है, सबसे बड़ी बात बड़ा अमाउंट है, ठीक है, पचास हजार का साठ हजार का लैपटॉप है, ती-, ती-, तीस चालीस हजार का आईपैड पड़ जाता है, एप्पल पेंसिल आठ हजार की है, कैमरा है, ठीक है, चेयर सब मतलब महंगी है चीजें, तो एक बड़ा अमाउंट है। पर मुझे एक बात बताओ, क्या ये अमाउंट एक बार एक्सपेंडिचर हुआ, सालों सालों में एक बार एक्सपेंडिचर मैंने किया, खर्चा मैंने किया, तो मुझे बात बताओ क्या ये तीन चार पांच साल तक अब मेरे को ऐसी ही सर्विस प्रोवाइड करेंगे जैसे अभी कर रहे हैं? आम, हाँ भैया ऐसे ही करेंगे। तो बस वही बात है यहाँ पर। एसेट मतलब क्या होता है? तुम्हारी बिजनेस की वो प्रॉपर्टी, अगर देसी भाषा में बताऊं तो बिजनेस की वो प्रॉपर्टी जो तुमको हेल्प करती है अर्निंग में, हेल्प्स इन अर्निंग, और बेसिकली कैसी अर्निंग? फ्यूचर अर्निंग, ठीक है। तो भैया प्रेजेंट में नहीं करती, अरे भैया प्रेजेंट मतलब अभी से लेकर फ्यूचर, मतलब तुम्हारे को फ्यूचर तक ये अर्निंग कमा के देगी, तो that is your asset property. मैंने तुमको एग्जांपल दे दिया, ये सारे मेरे एसेट्स है। चलो किराने दुकान वाले का एग्जांपल लेते हैं, और क्लियर होगा और मजा आएगा। एक किराने की दुकान है, ठीक है। अब किराने की दुकान मेरे घर के पास में भी एक किराने की दुकान है, उसके दुकान में फ्रिज है, उसके दुकान में फर्नीचर भी रखा हुआ है, उसमें एक रेडियो भी लगा है, उसमें त-, चलते रहता है ninety four point three my F M Jio दिल से, ठीक है, तो वो भी चलता रहता है। तो उसके यहाँ है। अब मैं गया भैया को बोला भैया फ्रिज खरीदना है, बोले नहीं नहीं मिलेगा। मैं बोला क्यों? बोला एसेट है। क्यों? क्योंकि एसेट है, उसमें मैं कोल्ड ड्रिंक स्टोर करता हूं, मैं उसके अंदर जो कोल्ड ड्रिंक है वो बेचता हूं, मतलब वो उनकी अर्निंग कैपेसिटी है। एसेट क्या है? एसेट क्या है? अर्निंग कैपेसिटी। फ्रिज क्या है? उनका एसेट है। जो फर्नीचर उनके दुकान में लगा है मेरे को बहुत पसंद आया, मैं बोला मेरे को फर्नीचर दे दो, बोले मैं नहीं दूंगा। क्यों? मेरा एसेट है भाई, मैं वो बेचने के लिए थोड़ी रखा हूं, वो तो मेरी फ्यूचर, वो तो मैं शोकेस के लिए रखा हूं, मैं वहां पर सामान सजा सजा के कुरकुरे लेस के पैकेट, बिस्किट के पैकेट कस्टमर को दिखाता हूं, क्योंकि जो दिखता है वही बिकता है, जो दिखता है वही ना बिकता है मार्केट में भैया। तो इसीलिए वो हम दिखाने के लिए खरीदे, तो हम बेचने के लिए नहीं खरीदे। रेडियो हम सुनने के लिए खरीदे, हम बेचने के लिए नहीं खरीदे। तो that is asset.
That is asset. वो बेचने के लिए रखे, पर वो बेचने के लिए क्या रखे, कुरकुरे, लेस के पैकेट, बिस्किट के पैकेट, ठीक है, राशन के जो सामान होते हैं, चॉकलेट वगैरह होती है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह होता है, ये सारी चीजें वो बेचने के लिए रखी हो, क्योंकि वो उनका एसेट नहीं है, वो वो अपने बिजनेस की अर्निंग कैपेबिलिटी के लिए नहीं रखे, फ्यूचर अर्निंग कैपेबिलिटी, वो तो उसको रीसेल करने के लिए रखे। वो ट्रेडर है, वो उसको रीसेल करने के लिए रखे हुए हैं। और ऐसी अगर मैं फैक्ट्री की बात करूं तो फैक्ट्री में जो मशीन होता है, जो बिल्डिंग होता है, जो प्लांट होता है, जो लैंड होता है तुम्हारा, ये सारी चीजें क्या होती है, तुम्हारी एसेट होती है, जो तुम लॉन्ग टर्म में एक बार बड़ा खर्चा हुआ। एक तो सबसे बड़ी बात एसेट का बात यह है कि लंबा खर्चा होता है एसेट में, एक बार में सिंगल शॉट में लंबा खर्चा होता है, ठीक है, नॉन रेकरिंग नेचर का आइटम है, बार बार नहीं खरीदना पड़ता, सालों सालों में एक बार खरीदते हैं हम एसेट को, एसेट को हम सालों सालों में एक बार खरीदते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या है, एसेट है मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न के लिए, जो फैक्ट्री होती है, और जो लोग गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो उन एसेट्स का यूज करके वो उन्हीं एसेट्स से जो गुड्स प्रोड्यूस होता है उसको लोग मार्केट में बेचते हैं, तो that is asset, ठीक है, समझ गए। अब एसेट कैन बी टेंजिबल और इनटेंजिबल। टेंजिबल का मतलब क्या होता है, which can be seen और टच्ड, ऐसी चीजें जिसको मैं देख सकता हूं और मैं छू सकता हूं, ऐसी चीजें जिसको मैं देख सकता हूं और मैं छू सकता हूं, तो वो मेरे टेंजिबल एसेट होते हैं। फॉर एग्जांपल, क्या मैं पेंसिल को देख सकता हूं? हाँ। क्या इस पेंसिल को मैं छू सकता हूं? हाँ। तो this is my tangible asset, ठीक है। इनटेंजिबल एसेट क्या होता है, which can not be, can not be seen और टच, ठीक है। तुम लोग ऐसा लग रहा होगा भैया ये सब चीज हम लोग पढ़े हुए हैं, आप बोर मार रहे हो हम लोग को। बोर नहीं मार रहा बेटा, देखो अगर एक बच्चे को भी इससे फायदा हो रहा है ना तो that's good, क्योंकि अगर तुम मेरे से लेक्चर परचेज किए हो तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि तुम्हारे बुक का एक एक कोना मैं तुमको पढ़ाऊं, एक एक कोना, इसलिए पढ़ा दे रहा हूं। तो जो बच्चे पढ़े भी हुए हैं ना तो 1.5 की स्पीड में देख लो, रिवीजन कर लो बस, ठीक है। मेरे को पता है थोड़ा सा तुमको बोरिंग लग रहा होगा, क्योंकि मेरे को भी कोई पढ़ी हुई चीजें कोई बार बार पढ़ाता है तो मुझे थोड़ा बोर लगता है, पर then also book की सारी पोर्शन हमको कवर करनी है, तो इसीलिए each and every portion from the first word itself to the last word itself we have to cover the whole book. बहुत मजा आएगा जब पार्टनरशिप वगैरह पढ़ेंगे तो, बहुत आत्मा का परमात्मा से मिलन नहीं करवाया गया तो फिर बोलना, बहुत मजा आएगा वो वाले चैप्टर्स में, ठीक है। अभी थोड़े से बोरिंग चैप्टर चल रहे हैं, पर बहुत जल्दी ये चैप्टर खत्म हो जाएंगे, ठीक है, तो टेंशन मत लो, ठीक है। अब देखो टेंजिबल एसेट भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है करंट, एक होता है नॉन करंट, ठीक है। करंट एसेट क्या होता है, which is utilized within 1 year, which is utilized more than 1 year. तो देखो ऐसे एसेट जो कि 12 महीने के अंदर, 12 महीने का जो तुम्हारा कार्यकाल होता है ना, उसके अंदर यूटिलाइज हो जाएंगे या कैश में कन्वर्ट हो जाएंगे, वो क्या होता है तुम्हारे करंट एसेट। फॉर एग्जांपल डेटर्स, डेटर्स तुमको दो तीन महीने में पैसा दे देते हैं, मैक्सिमम तीन महीने में, करंट एसेट है। स्टॉक, तुम्हारा स्टॉक जो तुम बेचने के लिए रखे हो, बारह महीने एक साल के अंदर तुम्हारा स्टॉक बिक जाएगा। भैया कुछ स्टॉक तो एक साल के ऊपर भी बिकता है ना, पर वो है करंट एसेट, ठीक है। बस मतलब तुम्हारा जो अभी का जो स्टॉक जो लास्ट लास्ट के महीने में तुम ऑर्डर करोगे ऑफकोर्स नेक्स्ट ईयर जाएगा, पर मोस्ट प्रोबेबली तुम जितना भी स्टॉक मंगाते हो बारह महीने के अंदर तुम्हारी वो यूनिट बिक जाती है ना, तो that is your current asset. तो करंट एसेट क्या होता है? ऐसा एसेट जो बारह महीने के लिए होता है या उससे कम के लिए होता है, वो क्या होता है तुम्हारा current asset. Non current asset क्या होता है? जो बारह महीने से ऊपर के लिए होता है। यहां पर सारी कैटेगरी के फिक्स एसेट आ जाते हैं, बिल्डिंग, लैंड, प्लांट, मशीनरी, ये मेरा लैपटॉप है, कंप्यूटर होता है, इतनी सारी चीजें होती है, वो सारी चीजें कहाँ आती है? नॉन करंट एसेट में। क्यों? क्योंकि बारह महीने से ज्यादा की होती है। इनटेंजिबल एसेट में तुमको जनरली करंट एसेट देखने को नहीं मिलेगा, पर कुछ सिचुएशन में वो बन सकता है। पूछो कैसी सिचुएशन में बन सकता है? जैसे मान लो मैंने चार महीने के लिए कोई कॉपीराइट ले लिया, चार महीने के लिए, मात्र चार महीने के लिए किसी से कॉपीराइट खरीद लिया, तो करंट एसेट हो गया ना, एक साल के अंदर कवर हो जाएगा ना, तो ये करंट एसेट हो गया, ठीक है। और नॉन करंट एसेट क्या हो गया? जो कि एक साल से ऊपर रहेगा और generally non current asset, asset ही होता है। जैसे मैं तुमको इनटेंजिबल का एग्जांपल दूं तो इनटेंजिबल एसेट के अंदर क्या आता है? गुडविल। मतलब मैं एक बात बताऊं, मैं अपनी गुडविल कि हार्दिक भैया अच्छा पढ़ाते हैं, लोग बोल रहे हैं हार्दिक भैया अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है, मैं, मैं पिछली बैच में जिन लोगों को पढ़ाया था क्लास ट्वेल्थ के बच्चों को, उन लोग जाके अपने जूनियर्स को बोले हार्दिक भैया के पास जाना, accounts में तुम्हारा आत्मा का परमात्मा से मिलन करवा देंगे, ठीक है। तो ये क्या है? मेरी गुडविल है, ये मेरी गुडविल है, ये मेरे को दिख रही है क्या? इसको मैं छू पा रहा हूं क्या? नहीं, पर इसको मैं फील कर पा रहा हूं, इसको मैं फील कर पा रहा हूं, तो that is intangible asset, intangible asset. और ये भी नॉन नॉन करंट का होता है जो एक साल से ऊपर चलता है, जो एक साल से ऊपर चलता है वो कैसा होता है? Non current. तो एसेट का मीनिंग आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। मैं ये चीज मान के चल रहा हूँ, एसेट का मतलब आपको समझ में आ गया, क्योंकि आप पहले बहुत बार पढ़ चुके हो, इसलिए हम बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहे, नहीं तो हम इलेवेंथ में तो भैया एक एक क्लास लगा देते हैं, सिर्फ एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास सिर्फ एसेट समझाने के लिए। नेक्स्ट देखो, टेंजिबल एसेट्स पढ़ेंगे जरूर एक बार जल्दी quickly. Are the capital asset which have some physical existence, they can therefore be seen or touched, felt. Example, plant, machinery, furniture and fitting, land and building, ये वो ये वो. The capital asset which have no physical existence and whose value is limited by rights and anticipated benefit that possession confers upon the owner are intangible asset. ठीक है, they cannot be felt, seen or felt, although they help to generate revenue in future like goodwill, patent, trademark, copyright, brand equity, design, intellectual property, etc. तो ये सब क्या है तुम्हारे इंटेंजिबल एसेट्स की क्या है, एग्जाम्पल है, ठीक है। समझ में आ गई बात। Goodwill, patents, trademark, copyrights, brand equity, design, intellectual properties, ठीक है। Asset can be categorized into current और नॉन करंट। तो करंट एसेट कैसा होता है? It is expected to be realized और in intended for sale, consumption in the company normally in operating cycle. Operating cycle मतलब होता है तुम्हारे बिजनेस करने की जो साइकिल होती है, ठीक है। तो सबकी ऑपरेटिंग साइकिल अलग अलग होती है, किसी की सत्रह महीने, किसी की अठारह महीने, किसी की बारह महीने रहती है, तो ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर कवर हो जाएगा, ठीक है। और it is held primarily for the purpose of being traded, ठीक है। और इसका प्राइमरी पर्पस क्या है?
ट्रेडिंग के लिए मतलब बेचने के लिए रखा गया है। करंट एसेट का प्राइमरी पर्पस क्या है कि वो जनरली बेचने के लिए रखा गया वाला सामान है, या 12 महीने के अंदर वो कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। तुम इतना बस याद रखो बेसिक, 12 महीने के अंदर वो कैश में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। एक सेकेंड, ओके नेक्स्ट देखो, it is due, it is due to be realize within 12 months after the reporting date. Simple सी बात है, जिस दिन वो राइज हुआ है उसके 12 महीने के अंदर वो कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। It is cash and cash equivalents unless it is restricted from being exchange और used to settle a liability for at least 12 months after the reporting date. तो सिंपल सी बात है, वो बोल रहा है it is a cash and cash equivalents unless, unless it is restricted from being exchange और used to settle a liability for at least 12 months after the reporting date. तो सिंपल सी बात है, इसको हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स के अंदर ही कैटेगराइज करते हैं अगर ये 12 महीने के ऊपर नहीं जाता तो। सिंपल शब्दों में समझो तो 12 महीने के ऊपर नहीं जाएगा तो मतलब 12 महीने के अंदर ही होना चाहिए, या तो 12 मंथ्स या विद इन 12 मंथ्स, ठीक है। तो ये करंट एसेट होता है। नॉन करंट एसेट क्या होता है? All the assets other than current asset is non current asset. इसका मतलब हर एसेट जो 12 महीने के ऊपर रहेगा बिजनेस में, 12 महीने के ऊपर, और तुम्हारी future earning capability like machine, plant, land है, वो सारे क्या है, नॉन करंट एसेट्स हैं, ठीक है। What do you mean by liability? Liability क्या होता है? लायबिलिटी मतलब होता है ड्यूज। लायबिलिटी मतलब क्या होता है? ड्यूज। लायबिलिटी मींस होता है obligation which we need to pay in future. Liability मतलब क्या होता है? हमारे सिर का बोझा। लायबिलिटी मतलब क्या होता है भैया? हमारे सिर का बोझा जो हमको किसी को उधार लेके रखें, फ्यूचर में पे करना है, फ्यूचर में पे करना है, बोझा है सिर में। तो that is what my liability. This is my simple and obligation, है ना, to pay my debt in future. मतलब मेरे को फ्यूचर में किसी को पेमेंट करनी है, जैसे मान लो मैं उधार में सामान खरीद के ले आया और मेरे को उस बंदे को फ्यूचर में पेमेंट करनी पड़ेगी, तो that is my liability towards that person, जिससे मैं खरीद के लाया हूं उसके प्रति मेरी ये लायबिलिटी है कि मेरे को उसको फ्यूचर में क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। क्लियर हुई बात? तो देखो, it is an obligation of financial nature to be settled on future date. It represent amount of money that the business owes to the other party. ओ मतलब क्या होता है? ड्यू, ठीक है। Example, when goods are bought on credit, बोल रहा है अगर क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स होगा। अच्छा एक बार रिवीजन, कैश परचेज मतलब क्या होता है भैया? तुरंत कैश दो, सेटलमेंट कर दो, कैश परचेज होता है। क्रेडिट परचेज मतलब क्या होता है? क्रेडिट परचेज मतलब उधार में परचेज करना या उधार में सेल करना, ठीक है। उधार का मतलब तो पता है ना तुमको, उधार में परचेज करना या उधार में सेल करना नोन एज क्रेडिट, ठीक है। तो the firm will create an obligation to pay the supplier the price of the goods on an agreed future date, और when a loan is taken from bank an obligation to pay the interest and principal is created. Depending upon the period of holding, this obligation can be further classified into non current and current. बोल रहा है लायबिलिटी मतलब तो ये तो obligation which we need to pay in future, but it can be classified, uh, on the two, two heads. It may be a current liability और अ नॉन करंट लायबिलिटी। Current liability क्या होती है? जो कि 12 महीने के अंदर मुझे पे करनी है, जैसे कि क्रेडिटर।
जैसे कि शॉर्ट टर्म लोन है ना, जैसे कि बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट होता है, ठीक है। बैंक ओवरड्राफ्ट मतलब तुमको नहीं पता होगा तो मैं बता दूं, बैंक जो है वो तुमको अलाउ करती है कि तुम्हारे अकाउंट में जितना बैलेंस है, मान लो दस हजार का बैलेंस है ना तुम्हारे अकाउंट में, तुम बीस हजार विड्रॉ कर सकते हो, तुम तीस हजार विड्रॉ कर सकते हो, मतलब जितना बैलेंस है तुम उससे ज्यादा विड्रॉ कर सकते हो, मतलब तुम अपने बैंक बैलेंस को नेगेटिव लेके जा सकते हो। तो that is negative वाला जो पोर्शन रहता है ना वो बैंक ओवरड्राफ्ट होता है, और बहुत शॉर्ट टर्म के लिए रहता है, दो तीन महीने में you have to pay the amount to the bank, ठीक है। तो that is bank overdraft. तो वो तुम्हारी करंट लायबिलिटी है, क्यों? क्योंकि तुमको बारह महीने के अंदर अपनी लायबिलिटीज का पेमेंट करना है, समझ रहे हो ना बात को। बारह महीने के अंदर तुमको अपनी लायबिलिटीज को पे करना है, तो that is your current liability. What is your non current liability? <coughs> भैया सिंपल, जो बारह महीने के बाद पेमेंट करना है। यस, जो बारह महीने के बाद पेमेंट करना है वो तुम्हारी क्या होती है? Non current liabilities. Very good. तो देखो current liabilities, it is expected to be settled in the company's normal operating cycle, मतलब एक साल। It is held primarily for the purpose of being traded, ठीक है। It is due to settlement within twelve months from the reporting date, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट देखो नॉन करंट लायबिलिटी, इसके अंदर भी इंटरनल लायबिलिटी और वर्किंग कैपिटल दो कॉन्सेप्ट हमको पढ़ना है। तो देखो पहले तो ये देख लो, all other liability shall be classified as non current liability, example loan taken for five years और डिबेंचर और डिबेंचर इशूड एटसेट्रा, ठीक है। तो ये तुम्हारी हर लायबिलिटी जो बारह महीने के ऊपर होती है वो क्या होती है? Non current liability. अब देखो इंटरनल लायबिलिटी और वर्किंग कैपिटल के बारे में हमको जानना है। तो what is internal liability? These represent proprietor's equity, that is all those amount which are entitled the proprietor, example capital reserve undistributed etcetera. तो इंटरनल लायबिलिटी मतलब वो लायबिलिटी जो हमको अपने घर वाले को देनी है, और घर वाला कौन है हमारा? मालिक। तुमको पता है ना, ओनर और बिजनेस सेपरेट लीगल एंटिटी होते हैं, पता है कि नहीं पता है कि ओनर अलग होता है और बिजनेस अलग होता है, ठीक है। Business entity principle if you remember, और if you don't remember then don't take tension. Next chapter में हमको वही पढ़ना है, गैप पढ़ना है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल। उसके अंदर हमको, आ, तुम्हारा ये, आ, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स, कन्वेंशंस और प्रिंसिपल तीनों पढ़ना है, तो टेंशन की बात नहीं है अगर नहीं पता है तो, और अगर पता है तो, तो वेल एंड गुड है कि ओनर अलग आदमी है, बिजनेस अलग आदमी है, law की नजरों में, law की आंखों में कोई नहीं बचता, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। तो ओनर अलग है, बिजनेस अलग है, ठीक है। तो जो बिजनेस का उधार रहता है ओनर के प्रति, बिजनेस का उधार ओनर के प्रति मतलब बिजनेस के ड्यूज, जो बच्चे इंग्लिश में देखते हैं lecture, try to understand the dues of the business towards owner, ठीक है। The dues of the business towards the owner is classified as internal liability. Why? Because we have to pay the amount to the owner, and what we have to pay to the owner? We have to pay the capital amount to the owner, we have to pay the profit, profit amount to the owner, ठीक है, है ना। We have to, uh, pay the reserve portion of the owner, ठीक है। Some reserves are there, uh, which we can set aside from the profit itself, ठीक है। And, um, some what we can say और, um, retained earnings, retained earnings और मैनी मोर थिंग्स, ठीक है। So basically the amount which the business need to pay to the owner is known as internal liability. देसी भाषा में बोले तो बिजनेस जो भी अमाउंट ओनर को पे करेगा या पे करना बचा हुआ है, मतलब पे करना जो बचा हुआ है वो क्या है, इंटरनल लायबिलिटी है, ठीक है। तो दिस रिप्रेजेंट प्रोप्राइटर्स इक्विटी, जिसके अंदर कैपिटल, रिजर्व, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, ये सारी चीजें आती है। वर्किंग कैपिटल क्या होता है? वर्किंग कैपिटल मतलब सिंपल होता है current asset minus current liability. मतलब जो तुम्हारा करंट वाला पोर्शन होता है ना बैलेंस शीट में, देखो तुम्हारी नॉर्मल बैलेंस शीट में तुमको क्या क्या देखने को मिलता है। बैलेंस शीट के अंदर ये वाला साइड एसेट का होता है, ये वाला साइड लाइबिलिटीज का होता है, है ना, लाइबिलिटीज का होता है ना वाला साइड, ठीक है। नहीं पता तो आप जान लो। तो यहाँ पर तुमको एक नॉन करंट एसेट देखने को मिलेगा, एक करंट एसेट देखने को मिलेगा, एक इक्विटी देखने को मिलेगा, एक करंट लायबिलिटी देखेगा, एक नॉन करंट लायबिलिटी दिखेगा। इतनी चीज तुमको दिखती है। तो ये वाला जो पोर्शन है ना, ये वाला पोर्शन, ये कहलाता है तुम्हारा वर्किंग कैपिटल। क्या कहलाता है ये? वर्किंग कैपिटल। समझ में आई बात? तो ये तुम्हारा क्या कहलाता है? वर्किंग कैपिटल। समझ गए? तो देखो वर्किंग कैपिटल में मैं फिर भी तुमको चा-, थोड़ा सा, मतलब सिंपल सी बात है, जो तुम्हारा करंट पीरियड है, मतलब साल के दौरान जो भी तुम्हारा आना जाना, आना जाना, करंट, करंट मतलब क्या होता है, साल के दौरान 12 महीने के अंदर आना जाना जो लगे रहता है बिजनेस में, तांता लगे रहता है, उसको वर्किंग कैपिटल बोलते हैं, which is related to your trading activity, which is related to your trading activity. मतलब तुम बनाओगे, बेचोगे या खरीदोगे बेचोगे, उससे रिलेटेड ही तो होता है ना तुम्हारा करंट एसेट और करंट लायबिलिटी। तो that is your working capital बच्चों। In order to maintain flow of revenue from operation, every firm needs certain amount of current asset. For example, cash is required either to pay for expenses or to meet obligation for service required and goods purchased, etc. by firm. On identical reason, inve-, inventory are required to provide the link between the production and sales. Similarly, account receivable generate when goods are sold on credit, cash, bank, debtor, bills receivable, closing stock, repayment, etc. represent current asset of the firm. The whole of the current asset are working capital of the firm, which is termed as gross working capital. ठीक है, तो क्या बोल रहा है, जो तुम्हारा टोटल करंट एसेट होता है, जो तुम्हारे बिजनेस का टोटल करंट एसेट होता है, जिसके अंदर cash, bank, debtor, bills receivable, closing stock और प्रीपेड, प्रीपेमेंट मतलब प्रीपेड जो एक्सपेंसेस होते हैं, इन सबको मिलाओगे तो तुम्हारा क्या बनता है, ग्रॉस वर्किंग कैपिटल। मैं तुमको नेट वर्किंग कैपिटल बताया, करंट एसेट में से करंट लायबिलिटी माइनस कर दो। ऐसा हमने क्यों किया, देखो मान लो मेरे पास 10 लाख के करंट एसेट है, तो तुम क्या बोलोगे, भैया 10 लाख का आपके पास सामान पड़ा हुआ है, 10 लाख का आपके पास सामान है बेचने के लिए, तो आप उसको बेचोगे तो आपको 10 लाख रुपए मिल जाएगा, है ना। 10 लाख का सामान मेरे पास पड़ा है, अगर मैं उसको बेचूँगा तो मेरे को 10 लाख रुपए मिल जाएगा और भैया 10 लाख रुपए आपका हो जाएगा, 10 लाख रुपए आपका हो जाएगा। This is half truth, this is half truth, आधा सच है ये। क्यों? क्योंकि भैया जैसे करंट एसेट है 10 लाख की, उसको बेचूँगा 10 लाख मिल जाएगा, वैसे करंट लायबिलिटी भी तो होगी। क्रेडिटर से उधार में परचेस किया था भैया, जो तुमको एसेट दिख रहा है मेरा एसेट पे जो तुमको स्टॉक दिख रहा है, क्रेडिटर से उधार में परचेस किया था। यस, यस बच्चों, यस, सोचने वाली बात है। तो यहाँ पर अगर मैं 6 लाख रुपए करंट लायबिलिटी का माइनस कर दूँ, तब मेरे को पता चला एक्चुअल में मेरी जो वर्किंग कैपिटल चल रही है वो 4 लाख चल रही है। मतलब अगर आज मेरे को किसी बंदे को पेमेंट करना है, या आज मेरे को कुछ सेल करना है, या आज मैं देखना चाहूँ कि मेरी करंट एसेट नेट में कितनी है, नेट में मेरे पास करंट एसेट की वैल्यू कितनी है लायबिलिटीज को पेमेंट करने के बाद, तो वो 4 लाख है, समझे? तो वो कितनी है? 4 लाख। क्यों? क्योंकि 10 लाख की तो एसेट दिख रही है, पर 6 लाख की तो करंट लायबिलिटी भी पेमेंट करनी पड़ेगी ना। करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी, एक बार बता दो प्लीज मेरे को, है ना, करनी पड़ेगी ना। तो that is your working capital, current asset minus current liability, और वर्किंग कैपिटल हमेशा नेट में ही कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो तुमको ग्रॉस वर्किंग कैपिटल का यहाँ पर फॉर्मूला दिया है, total current asset, gross working capital मतलब टोटल। फिर यहाँ पर तुमको दुनिया जहान का अमाउंट दिया हुआ है, तो उसको छोड़ो, यहाँ पर देखो this concept of working capital is known as net working capital which is more realistic. Net working capital more realistic होता है। कौन सा concept? Current asset minus current liability. Gross working capital तो फ्रॉड है, समझ रहे हो मेरी बात? ग्रॉस पर मैं तुमको बोल रहा हूं कि मेरे पास आज करंट एसेट है 10 लाख की, तो तुम मेरे को बोलोगे क्या कि भैया आपके पास 10 लाख रुपए हैं? नहीं बोलोगे। क्यों नहीं बोलोगे? क्योंकि भैया आपकी करंट लायबिलिटी की ऑब्लिगेशन भी तो है, आप उसको पे कर दो 6 लाख, तब मैं बोल सकता हूं ठीक है 4 लाख की आपके पास ऐसी एसेट है जो मैं बोल सकता हूं सोलली आपकी है, आप उसको किसी भी चीज के लिए यूज कर सकते हो, मतलब 4 लाख रुपए मेरा है। वर्किंग कैपिटल, जो कैपिटल मेरा वर्क कर रहा है अभी, वर्क मतलब क्या हो रहा है, वर्किंग कैपिटल नाम क्यों पड़ा? ऐसा कैपिटल जो अभी काम में लगा हुआ है, प्रोडक्शन के या ट्रेडिंग के काम में लगा हुआ है, ऐसा कैपिटल कितना है? 4 लाख है। नेट में देखो 4 लाख है। ऐसे देखोगे ग्रॉस में तो 10 लाख की एसेट लगी हुई है, मतलब 10 लाख की एसेट अभी मार्केट में चल रही है, पर नेट में वो सिर्फ 4 लाख है। क्लियर हो गई बात? तो that is the concept of working capital, ठीक है। कंटिंजेंट लायबिलिटी के देखते हैं हम लोग। कंटिंजेंट लायबिलिटी देखो क्या होती है, एक सेकेंड। हम्म, कंटिंजेंट। अब देखो CMA foundation law में तुम लोग पढ़े होगे कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट, पढ़े हो ना, है ना, मेरी फ्री वीडियोस डली थी उससे पढ़े होगे, जिधर से भी पढ़े होगे। कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है भैया? Which is dependent upon certain happening and non happening of an event. Yes, ऐसी चीजें जो किसी इवेंट के होने या नहीं होने पर डिपेंड करती है, वो क्या होती है? कंटिंजेंट लायबिलिटी। तो जैसे मान लो कि एक बिजनेस है और उसके ऊपर कोई कोर्ट केस चल रहा है। कोर्ट केस कुछ ऐसा है कि अगर वो कोर्ट केस जीत गया तो उसको अमाउंट मिलेगा 1 लाख का, और अगर वो कोर्ट केस हार गया तो उसको 1 लाख रुपए देना पड़ेगा। समझो court case, court case is going on, ठीक है। अब अगर wins the court case, lose the court case, विन हो गया तो 1 लाख रिसीव्ड और हार गया तो 1 लाख टू बी पेड। ठीक है, तो एक कोर्ट केस चल रहा है जिसमें अगर तुम जीत गए, अगर वो बिजनेसमैन जीत गया तो 1 लाख रुपए उसको मिलेगा, और अगर वो हार गया तो उसको 1 लाख रुपए देना पड़ेगा। अब एक बात बताओ, प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल याद है अकाउंटिंग का? नहीं याद है? ठीक है, तो मैं बताता हूँ क्या होता था प्रूडेंस और वैसे मैं आगे पढ़ाऊंगा ना, ये प्रिंसिपल मैं आगे पढ़ाऊंगा, प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग बहुत जरूरी है तुमको जानना, मैं तुमको पढ़ाऊंगा आगे। तो प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल बोलता है कि don't provide for any anticipated gains, मतलब आपको कोई भी एंटिसिपेटेड गेन्स, मतलब ऐसा गेन जो आपको लग रहा है कि मेरे को प्रॉफिट हो सकता है, उसको आप कभी भी अपने बुक्स ऑफ accounts में नहीं लिखना। मतलब कोई भी ऐसा फायदा जो आपको लग रहा है आपको फ्यूचर में होगा, उसको आप accounts में नहीं लिखना। But provide for all anticipated losses, मतलब अगर आपको ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में आपको कोई लॉस होगा, फ्यूचर में अगर आपको कोई लॉस होने वाला है, अगर आपको ऐसी फीलिंग आ रही है, तो आप उसको अकाउंटिंग में तुरंत लिख लो, तुरंत लिख लो। Provision for bad debts, provision for doubtful debts, इसीलिए तो बनाते हैं प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल के चलते। ठीक है, तो भाई अगर मैं कोर्ट केस हार गया तो 1 लाख देना पड़ेगा ना, है ना, और मेरे को तो पता ही नहीं है, ये भाई एकदम मतलब प्रोबेबिलिस्टिक है, 50-50% है, जीत भी सकता हूं हार भी सकता हूं, 50-50% है, डिपेंड करेगा कोर्ट केस में कैसा फेवरेबल डिसीजन चल रहा है। तो भाई कंटिंजेंट लायबिलिटी होती है, मतलब अगर हार गया तो पैसा देना पड़ेगा, हार गया तो 1 लाख रुपए देना पड़ेगा, तो that is contingent liability, मतलब अगर हार गया तो 1 लाख देना पड़ेगा, नहीं हारा तो नहीं देना पड़ेगा। तो it is dependent upon happening and non happening of an event. तो इस सिचुएशन में it is dependent upon the winning and losing of the court case कि ये लायबिलिटी अराइज होगी या नहीं होगी। तो इसको हम लोग नोट्स टू accounts में दिखाते हैं, इसको हम लोग अकाउंट में नहीं दिखाते, इसको हम नीचे नोट्स टू accounts में दिखाते हैं। तो देखो, it represent a potential obligation that could be created depending upon the outcome of an event. ठीक है, एग्जाम्पल आप लोग पढ़ लेना, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट है तुम्हारा capital. What do you mean by capital? तो देखो एक बात बताओ, मेरे को बिजनेस चालू करना है, I want to start my business, ठीक है, मेरे को बिजनेस, और मेरे को काहे का बिजनेस करना है, मेरे को बिजनेस करना है तुम्हारा इसका एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर ऑर्गेनिक फार्मिंग करनी है मेरे को। ऑर्गेनिक फार्मिंग वैसे मैं तुम लोग को बताऊं, जो भी मेरे स्टूडेंट्स मेरी वीडियोस देखते हो, ठीक है, तुम लोगों को मैं थोड़ा नॉलेज भी दूंगा तुम्हारे लाइफ से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड भी, ठीक है, क्योंकि मेरा कर्तव्य मेरा फर्ज है। तो तुम लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग सेक्टर के बारे में फ्यूचर में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हो। क्यों? क्योंकि लोग धीरे धीरे जागरूक होते जा रहे हैं, और जैसे जैसे लोग जागरूक होते जा रहे हैं ना, तो उन लोगों का ना ध्यान जो है वो हेल्दी फूड प्रोडक्ट्स की तरफ झुकाव ज्यादा होते जा रहा है। तो उन लोग they are ready to pay higher amount for the healthy food products, ठीक है, they are ready to pay, ठीक है। इसीलिए तो भाई बड़ी बड़ी ब्रांड्स इतनी महंगी होती फिर भी क्यों चलती है, क्योंकि कंज्यूमर क्या हो रहे हैं आजकल, आजकल हेल्थ कॉन्शियस होते जा रहे हैं। तो you can think about organic farming. तो देखो मेरे को ऑर्गेनिक फार्मिंग का बिजनेस चालू करना है, but I need 1 crore rupees to start my business. Land wand खरीद के सब मिला के 1 करोड़ रुपए की आवश्यकता है। तो ये 1 करोड़ रुपए ये एक करोड़ रुपए जो है मैंने अपने क्या बोलते हैं पापा से मांग लिए, ठीक है, मैंने अपने पापा से एक करोड़ रुपए मांग के अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर दिए, ठीक है, इन्वेस्ट इन माई बिजनेस। तो एक बात बताओ, बिजनेस के लिए एक करोड़ रुपए क्या है? भैया बिजनेस के लिए एक करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट है। बिजनेस के लिए एक करोड़ रुपए क्या है? इन्वेस्टमेंट है, और इसी इन्वेस्टमेंट को हम कैपिटल बोलते हैं, ठीक है। The amount invested in the business is known as capital. The amount invested in the business is known as capital. एक तुम्हारा टर्म होता है कैपिटल एम्प्लॉयड, तुम एफएम में बहुत ज्यादा पढ़ोगे, accounts में भी तुमको देखने को मिलेगा कैपिटल एम्प्लॉयड। इसमें भी दो तरीके का कार्यक्रम होता है, एक होता है तुम्हारा ओनर्स फंड और एक होता है तुम्हारा बोरोड फंड। बोरोड फंड। तो कैपिटल एम्प्लॉयड में ना तुम या तो अपने खुद का पैसा भी लगा सकते हो बिजनेस में, जो तुम्हारे खुद के पास पैसा पड़ा था, या तो फिर तुम कहीं से लोन लेके भी पैसा लगा सकते हो, समझ रहे हो? तुम कहीं से लोन लेके भी पैसा लगा सकते हो, या तुम्हारे पास जो खुद के पास पैसा पड़ा हुआ था ना तुम उसको भी लगा सकते हो, उसको भी इन्वेस्ट कर सकते हो। अल्टीमेटली जो बिजनेस में तुम अमाउंट इन्वेस्ट करते हो उसको हम क्या बोलते हैं? कैपिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो तुम बिजनेस में अमाउंट इन्वेस्ट करते हो उसको हम कैपिटल बोलते हैं। समझ में आई बात? तो देखो, और एक चीज और ध्यान में रखना, कैपिटल में भी एट कैश और एट काइंड, ठीक है, मतलब कैपिटल कैश में भी हो सकता है, काइंड में भी हो सकता है। तो कैश में तो तुमको समझ में आ गया होगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, पर काइंड का मतलब क्या होता है? मतलब तुम कोई सामान भी इन्वेस्ट कर सकते हो बिजनेस में। जैसे मान लो तुम्हारे पास पहले से जमीन थी, तो उस जमीन को तुम बिजनेस में इन्वेस्ट कर दिए, तो लैंड, लैंड कैश तो नहीं है, लैंड क्या है? काइंड है, ठीक है। तुम्हारे पास कुछ फर्नीचर पड़ा था, तुम उसको ऑफिस में लगा दिए अपने बिजनेस की, तो that is kind. तुम्हारे पास बिल्डिंग थी खुद की, उस बिल्डिंग को तुम अपना हेडक्वार्टर बना लिए, that is kind. तो कैपिटल can be cash और काइंड, ठीक है। तो देखो, it is the amount invested in the business by its owners, ठीक है। It may be in the form, अब सिंपल सी बात है, इस चीज को हम अलग से कैपिटल इसलिए ट्रीट करते हैं क्योंकि owner and business separate legal entity है, ठीक है, सेपरेट लीगल एंटिटी है। तो बिजनेस के लिए वो जो कैपिटल इन्वेस्ट कर रहा है ओनर, वो उधार ही है। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो ओनर कैपिटल, तुम लोग बोलोगे भैया आप ही का बिजनेस, आप ही पैसा लगा रहे हो, तो अपने ही पैसे को आप लायबिलिटी क्यों मान रहे हो बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से? क्योंकि वो लायबिलिटी है, क्योंकि लायबिलिटी है, क्योंकि ओनर और business is a separate legal entity, ठीक है। It may be in the form of cash, goods और any other asset which the proprietor और partner of business invest in the business activity. From business point of view, capital of owner is a liability which is to be settled only in the event of the closure और transfer of the business, and it is not classified as normal liability. For corporate body, for, for corporate body capital is normally represented as share capital, ठीक है। तो नॉर्मली सिनेरियो में हम इसको कैपिटल बोलते हैं, पर कंपनी के केस में, कंपनी के केस में ये देखो, फॉर कॉर्पोरेट बॉडी कंपनी के केस में हम इसको क्या बोलते हैं? शेयर कैपिटल बोलते हैं। कंपनी के केस में हम इसको क्या बोलते हैं? शेयर कैपिटल बोलते हैं। बाकी तो अकाउंटिंग फॉर कंपनीज में अगर तुम लोग डिमांड करोगे तो हम मैं पढ़ाऊंगा सस्ते में, बहुत सस्ते में पढ़ाऊंगा, ग्रुप टू का सब्जेक्ट है, और फिर उसमें मैं तुमको बहुत डेप्थ में समझाऊंगा कंपनी के बारे में। तो बिल्कुल ये देखो कहाँ गया, ये मेरी खुद की बुक है, किधर है, किधर है।
ये देखो अकाउंटिंग फॉर, अच्छा ये तो डिबेंचर्स है, कहाँ है अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल, ये रहा। ये देखो, ये बेसिकली मेरी खुद की बनाई हुई बुक है क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए, अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल। तो इसमें मैंने सब कुछ डिस्क्राइब करके रखा है, बहुत सुंदर सी बुक बनाई है मैंने, ठीक है। तो इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे अगर हम वाला सब्जेक्ट तुमको पढ़ाए तो, ठीक है। ड्राइंग्स क्या होता है? ड्राइंग्स भैया वो जो पेपर में हम लोग ड्राइंग बनाते हैं सुंदर सुंदर सी, नहीं बेटा देखो जैसे ओनर होता है, कौन है ये? ओनर है, और ये कौन है? बिजनेस। क्या है ये? बिजनेस, बिजनेस, ठीक है। देखो थोड़ा मजा लेके पढ़े करो यार, एकदम मतलब स्ट्रिक्ट होके तुम लोग मत पढ़े करो, किताबी कीड़े मत बन जाओ, ठीक। एकदम बिंदास चिल आउट होके, एकदम रिलैक्स होके पढ़े करो, ठीक है। मजा लो पढ़ाई के लिए ना, मजा लो, ठीक है। तो पढ़ाई is not a burden for you, ठीक है। तो देखो तुम ओनर हो, ये एक ओनर है, बिजनेस है, तो ओनर बिजनेस को क्या देता है? कैपिटल देता है। क्या देता है? Owner provides business the capital amount, ठीक है। कैपिटल जो है वो इन्वेस्ट करता है ओनर बिजनेस में। और अगर ओनर बिजनेस से कुछ पैसा विड्रॉ करके लेके जाए, विड्रॉल ऑफ मनी या anything, withdrawal of cash oblique kind, kind मतलब गुड्स वुड्स लेके जाए, तो हम इसको बोलते हैं ड्राइंग्स। क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स। मतलब ओनर क्या कर रहा है? ड्रॉ कर रहा है। क्या ड्रॉ कर रहा है? कैश ड्रॉ कर रहा है, या फिर काइंड में गुड्स वुड्स कुछ उठा के ले गया, बिजनेस की गुड्स, बिजनेस की गुड्स उठा के ले गया, तो हम इसको क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक बार फिर से बोलो, क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स बोलते हैं, ठीक है। तो that is known as drawings. जो, जो ओनर जो है, ओनर बिजनेस से कुछ निकाल के लेके जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स। देखो, it represent an amount of cash, goods or any other asset which the owner withdraw from business for his or her personal use. Example, life insurance premium proprietor or a partnership business is paid from the business cash, it is called drawings. ठीक है, तो वो बोल रहा है कि अगर बिजनेस, ओनर अपने पर्सनल यूज के लिए कोई भी सामान लेके जाता है तो उसको क्या बोलते हैं? ड्राइंग्स। ऑफ कोर्स मैंने तुमको बता दिया, एग्जाम्पल में तुमको दिया लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पेड हुआ, अगर बिजनेस के कैश से, बिजनेस के कैश से अगर लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे हुआ तो ऑफकोर्स भाई बिजनेस का लाइफ इंश्योरेंस होता है क्या? बिजनेस की कोई लाइफ होती है क्या? नहीं, ओनर की लाइफ का लाइफ इंश्योरेंस हुआ होगा। तो अगर तुमको क्वेश्चन में लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पूछा है तो तुम समझ जाना ये ड्राइंग्स है, ठीक है। Drawings will result in reduction of the owner's capital. Obvious सी बात है, देखो जैसे मान लो उसने एक लाख का कैपिटल इन्वेस्ट किया था और अगर वो दस हजार की ड्राइंग्स करके ले गया, दस हजार रुपए निकाल के ले गया, तो ऑफकोर्स अब सिर्फ नब्बे हजार रुपए का कैपिटल बिजनेस में बचा है, क्योंकि मैं कैपिटल से ड्राइंग्स को माइनस कर दूंगा, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। मैं कैपिटल से ड्राइंग्स को माइनस कर दूंगा, ठीक है। तो it, it will result, result in reduction of the owners capital, ठीक है। और the concept of drawings is not applicable to the corporate bodies like limited company. अब बोल रहा है कंपनी के केस में ड्राइंग्स का कॉन्सेप्ट वर्क नहीं करता। ये किसके केस में वर्क करता है? सोल प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप। सोल प्रोप्राइटर मतलब जहां एक बंदा काम कर रहा होता है उस सिचुएशन में ड्राइंग्स का कॉन्सेप्ट आता है, और पार्टनरशिप में भी तुमको ड्राइंग्स का कॉन्सेप्ट सीखना है, तो वो तो हम तुमको तभी सिखाएंगे, ठीक है। समझ में आई बात? यस।
नेक्स्ट देखो नेटवर्थ है, तो नेटवर्थ क्या होता है समझो। देखो नेटवर्थ को ना मैं ओनर्स इक्विटी भी बोलता हूं, इसी का मतलब शायद तुमको नहीं पता होगा। देखो ओनर्स इक्विटी और नेटवर्थ एक ही चीज होती है। क्या होता है ना, साल भर साल जैसे जैसे साल निकलते जाते हैं, बिजनेस काम करते जाता है और मालिक को प्रॉफिट होते जाता है। अब जब प्रॉफिट हो जाता है ना मालिक को इतना सारा, तो वो प्रॉफिट ना कैपिटल में ऐड होता है, पता है। प्रॉफिट का जो डब्बा रहता है वो कैपिटल के डब्बे में डाल दिया जाता है और कैपिटल में ऐड होते जाता है, ठीक है। Opening entry closing entry chapter में तुमको हम पढ़ाएंगे वो चीज, ठीक है, कि प्रॉफिट जो है वो कैपिटल में ऐड होते जाता है। Profit and loss account debit to capital account, ये एंट्री पास होती है और प्रॉफिट जो होता है कैपिटल में ऐड हो जाता है। तो एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद जब पूरा जो तुम्हारा कैपिटल रहता है, मतलब जितनी भी तुम्हारी टोटल एसेट रहती है, टोटल एसेट, ठीक है, टोटल एसेट मतलब ये देखो बैलेंस शीट का फॉर्मेट का है, ये देखो, ये तुम्हारी जो टोटल एसेट होती है ना, उसको तुम टोटल लायबिलिटी से माइनस कर दोगे तो तुम्हारा इक्विटी आ जाता है, तुम्हारा, तुम्हारा क्या आ जाता है, नेटवर्थ आ जाता है, इक्विटी आ जाता है। देखो कैसे, एग्जाम्पल मान लो तुम्हारा नॉन करंट एसेट है दस लाख का, करंट एसेट है तुम्हारा दो लाख का, तो बैलेंस शीट का टोटल कितना हुआ बारह लाख। इधर मैं मान लेता हूँ करंट लायबिलिटी हो गई दो लाख की, नॉन करंट लायबिलिटी तुम्हारी हो गई आठ लाख की मान लो, ठीक है। तो इधर भी बारह लाख आना चाहिए, बैलेंस शीट के दोनों साइड टोटल सेम आता है, तो इधर भी बारह लाख आना चाहिए। तो एक बात बताओ, ये टोटल एसेट माइनस करंट लायबिलिटी मतलब बारह लाख माइनस दस लाख कितना बचा, दो लाख। ये तुम्हारी क्या आएगी नेटवर्थ, जिसको मैं कैपिटल और जिसको मैं इक्विटी भी बोलता हूं, ठीक है। तो जब तुम टोटल एसेट में से टोटल लायबिलिटी माइनस कर दोगे, जो तुम बच जाता है, जो बच जाता है वही क्या होती है, तुम्हारी इक्विटी होती है, वही तुम्हारी ओनर्स इक्विटी होती है, वही तुम्हारा कैपिटल होता है, वही तुम्हारा नेटवर्थ भी होता है। तो बच्चे जनरली सोचते हैं ये सब अलग अलग है ना, ये सारी चीजें सेम है, ठीक है। देखो, It represents the excess of total asset over total liability of the business. Technically, this amount is available to be distributed to the owner in the event of the closure of the business after payment of all liability. That is why it is also termed owner's equity. A profit-making business will result in increase in the owner's equity, when whereas losses will reduce it. तो वही बोल रहा है, जो प्रॉफिट होगा तो ये ओनर्स इक्विटी को बढ़ाएगा, जबकि लॉस होगा तो ओनर्स इक्विटी को कम करेगा, ठीक है। प्रॉफिट होगा तो बढ़ाएगा, लॉस होगा तो कम करेगा, ठीक है। देखो, क्योंकि सिंपल सी बात है, मैं तुम लोग को मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग सिखाया हूं ना। मॉडर्न अप्रोच क्या बोलता है, एसेट बढ़ा तो डेबिट, कम हुआ तो क्रेडिट, लायबिलिटी बढ़ा तो क्रेडिट, कम हुआ तो डेबिट, एक्सपेंसेस बढ़ा तो डेबिट, कम हुआ तो क्रेडिट, इनकम्स बढ़ा तो क्रेडिट, कम हुआ तो डेबिट, और इक्विटी और ओनर्स कैपिटल बढ़ा तो क्रेडिट, कम हुआ तो डेबिट, ठीक है। तो वही बात है कि अगर लॉस हुआ तो ये डेबिट हो जाएगा, अगर प्रॉफिट हुआ तो ये क्रेडिट हो जाता है, ठीक है, इक्विटी तुम्हारा, ठीक है। बाकी इसके ऊपर हम डेप्थ चर्चा जब अकाउंटिंग चालू करेंगे तब देखेंगे। और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट क्या होता है, ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि तुम एक साल से ऊपर के लिए करके रखते हो। फॉर एग्जांपल तुम किसी कंपनी का शेयर खरीद लिए जो कि तुम एक साल से ज्यादा रखने वाले हो होल्ड करके अपने पास।
तुम किसी कंपनी में अपना पैसा इन्वेस्ट कर दिए जो तुम एक साल से ज्यादा इन्वेस्ट करके रखने वाले हो, तुम बैंक में अपनी एफडी करवा लिए, फिक्स डिपॉजिट जानते हो ना, पापा मम्मी फिक्स डिपॉजिट करवाए होंगे, तो तुम बैंक में अपनी फिक्स डिपॉजिट करवा दिए, ठीक है, तो वो एक साल से ऊपर करवा दिए, तो वो तुम्हारा क्या होता है, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट। तो देखो non current investment are investment which are held beyond the current period as to sale और disposal, example fix deposit for five years. Current investment क्या होता है, ऐसी इन्वेस्टमेंट जो एक साल से कम के लिए करके रखे हो, मतलब तीन महीने के लिए, छह महीने के लिए, नौ महीने के लिए, दस महीने के लिए, बारह महीने की इन्वेस्टमेंट मान लीजिए, चलो बारह महीने के लिए तुम अपना पैसा कहीं इन्वेस्ट करके रख दियो, तो वो क्या है तुम्हारा करंट इन्वेस्टमेंट जो एक साल के अंदर फिर से कैश में कन्वर्ट हो जाएगा। समझ गए मेरी बात? ठीक है, तो देखो current investment are investment that that are by their nature readily realizable and are intended to be held for not more than one year from the date on which such investment in base. Example ग्यारह महीना कमर्शियल पेपर का एग्जांपल दिया है, कमर्शियल पेपर कंपनियां इशू करती है, ठीक है, फाइनेंशियल मार्केट चैप्टर में CMA foundation में पढ़े हो, है ना, CMA foundation में पढ़े हो ना। नेक्स्ट है तुम्हारे डेटर्स। डेटर कौन होते हैं, जिसको तुम क्रेडिट सेल करते हो और तुमको उससे पैसा मिलेगा। डेटर क्रेडिटर का मतलब समझो, ये हमारा बिजनेस, क्या है हमारा बिजनेस, ठीक है, ये हमारा बिजनेस है। ये आदमी है सप्लायर, ये कौन है, सप्लायर, और ये कौन है, कस्टमर, और मैं हूं बीच का बंदर, मस्त कलंदर, ठीक है। तो मैं जब इसको क्रेडिट में सेल करता हूं और मैं जब इससे क्रेडिट में परचेस करता हूं, ठीक है, तो जब मैं क्रेडिट परचेस करता हूं तो इस बंदे का नाम मैं अपनी बुक्स के अंदर लिखता हूं क्रेडिटर। क्या लिखता हूं मैं, क्रेडिटर। क्यों? क्योंकि इस बंदे को मुझे पैसा देना है बाद में, मैं इसको पैसा दूंगा बाद में। कौन? बिजनेस। बिजनेस इसको पैसा देगा बाद में, तो ये बंदा कौन है, क्रेडिटर। मतलब मैं जब क्रेडिट में परचेस किया तो जिससे मैं परचेस किया वो कौन है, मेरा क्रेडिटर है। और वैसी कस्टमर, ठीक है, कस्टमर जो मेरे से क्रेडिट में परचेस करके लेके गया उसको मैं अपनी बुक में बोलता हूँ डेटर। अब इसका spelling D E B T O R होता है, तो बच्चे इसको बोलते हैं भैया तो डेप्टर है, डेप्टर नहीं, इसको डेटर हम लोग ट्रांसलेट करते हैं, बी साइलेंट है, D E T O R, debtor हम लोग इसको प्रोनाउंस करते हैं। तो जिसको मैंने क्रेडिट में सेल करके रखा है वो मेरे को बाद में पैसा देगा नहीं देगा? हाँ भैया वो पैसा बाद में देगा। तो जब तक वो पैसा नहीं दे देता मैं अपनी बुक में उसको डेटर के नाम से नोट करूंगा, और जो बंदे से मैं खर्च परचेस किया हूं जिसको मैं बाद में पैसा दूंगा उसको मैं क्रेडिटर के नाम से नोट करूंगा। तो ये होता है तुम्हारा डेटर और क्रेडिटर। समझ में आई बात? ठीक है। तो देखो डेटर के तीन प्रकार, गुड डेट्स। गुड डेट्स कौन होते हैं? अच्छे डेटर। गुड मतलब क्या होता है? अच्छा आदमी। गुड डेट्स कौन होते हैं? वो डेटर जो हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत श्योर हूं मैं कि जो मेरे को पैसा देगा, वो कौन है? गुड डेट्स, अच्छे डेटर। एक होता है डाउटफुल डेट्स। डाउटफुल डेट्स मतलब क्या होता है? ऐसे डेटर जो मुझे ऐसा शक हो रहा है, मेरे को शंका हो रही है, मैं श्योर नहीं हूं, मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये डेटर मेरे को पैसा नहीं देगा, ये डेटर मेरे को पैसा नहीं देगा, मेरे से उधार में परचेस करके लेके गया है, मेरे को पैसा नहीं देगा, तो मेरे को ऐसी शंका हो रही है, तो ये कौन है? मेरा डाउटफुल डेट्स है। और तीसरा, तीसरा है मेरा बैड डेट्स। बैड डेट्स मतलब बुरा डेटर जो मेरे को पैसा नहीं दिया, बिना पैसा दिए फरार हो गया।
बिना पैसा दिए मेरे को फरार हो गया, ऐसा डेटर जो मुझे पैसा नहीं दिया, वो कौन होता है मेरा बैड डेट्स, ठीक है। तो देखो the debt which are sure to be realized are called good debts, the debt which may or may not realize are called doubtful debts, और the debt which cannot be realized are called bad debts, ठीक है। इसकी अकाउंटिंग अकाउंटिंग की चर्चा हम बाद में करेंगे, पहले हम मतलब समझ लिए। क्रेडिटर का मतलब मैं तुम लोग को समझा दिया हूं। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मतलब क्या होता है, समझो। ये देखो, expenditure can be of two type, capital expenditure and revenue expenditure. Okay, तो देखो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, बेसिकली नॉन रेकरिंग होता है। ऐसा expenditure which is happened for the purchase of H A S E, purchase of assets, ठीक है। तो ऐसा देखो फ्लो फ्लो में कभी एक आध वर्ड इधर उधर हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा एक्सपेंडिचर जो कि मैं खर्चा कर रहा हूं काहे के लिए, एसेट एक्वायर करने के लिए, एसेट परचेज करने के लिए, तो that is my capital expenditure. और for repayment of long term liabilities, इसको भी हम कैपिटल बोलते हैं, पर ये इकोनॉमिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से। जनरली बिजनेस में कैपिटल एक्सपेंडिचर काहे के लिए होता है, एसेट एक्वायर करने के लिए होता है। एसेट एक्वायर करने के लिए क्या होता है, मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने एसेट परचेस कर लिया, मैंने मशीनरी परचेस कर लिया, मैंने बिल्डिंग परचेस कर ली, मैंने प्लांट परचेस कर लिया, तो ये क्या होता है, मैंने पूरा पूरा बिजनेस परचेस कर लिया, तो ये क्या होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। This is generally a non recurring nature, this is generally a non recurring nature item, मतलब ऐसा आइटम जो बार बार नहीं होता है, नॉन रेकरिंग नेचर है, मतलब ये बार बार नहीं होता है, ठीक है। मतलब सालों सालों में खुद सोच के देखो, करोड़ों रुपए की मशीन खरीदते हो, लाखों रुपए की मशीन करते हो, हर साल खरीदते हो। मम्मी किसी की सिलाई करती होगी, बताओ हर साल मशीन खरीदती कि एक साल खरीद ली उसको हमें टाइम टू टाइम बस रिपेयरिंग करवाती है, है ना। तो ये क्या है तुम्हारा कैपिटल एक्सपेंडिचर जो तुम इन्वेस्ट कर रहे हो अपने बिजनेस में एसेट वगैरह परचेस करने के लिए, तो that is your capital expenditure. और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, day to day expenses, day to day expenses, जैसे कि फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा, rent, salary, wages, R Y wages, telephone, ठीक है, एटसेट्रा। तो ऐसा खर्चा जो तुम डे टू डे एक्सपेंसेस करते हो, डे टू डे के अपने बिजनेस को चलाने के लिए बिजली जरूरी है, यस, रेंट देना जरूरी है, यस, सैलरी देना जरूरी है एम्प्लॉय को, यस, वेजेस देना जरूरी है लेबर को, यस, टेलीफोन का रिचार्ज करवाना, तो ऐसा खर्चा जो कि तुम्हारे डे टू डे एक्सपेंसेस से रिलेटेड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है। और ये, ये तुम्हारी जो, जो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर तुम्हारी फ्यूचर अर्निंग कैपेबिलिटी को बढ़ाता है, जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर तुम्हारी day to day earning capability पे ध्यान देता है। डे टू डे मतलब तुम्हारा काम नहीं रुकना चाहिए। और कैपिटल एक्सपेंडिचर लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जिस साल हुआ जिस साल खर्चा हुआ उसी साल कंज्यूम हो जाएगा। मेरे को एक बात बताओ, एक महीने का रेंट दिए हो तो एक ही महीने रहोगे कि एक साल रहोगे वहां पर? नहीं भैया, एक महीने का दिए तो एक ही महीने रहेंगे, है ना। तो वो जिस साल तुम खर्चा किए उसी साल वो खर्चे को तुम कंज्यूम कर लेते हो, मतलब यूज कर लेते हो, तो that is your revenue expenditure. और कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? एक बार खर्चा किया, सालों साल, चार पांच साल, दस साल फुर्सत। एक बार फ्रिज खरीदते हो घर में, घर में एक बार फ्रिज खरीदते हो, कितने साल चलता है फ्रिज? दस पंद्रह साल फुर्सत, है ना, दस पंद्रह साल फिर नाम भी नहीं लेते घर में फ्रिज का। तो that is your capital expenditure. वैसे बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो प्लांट मशीनरी, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर एक बार खर्चा किए पांच दस साल आप भूल जाओ, फुर्सत, तो that is your capital expenditure. तो देखो कहाँ है, ये देखो, ठीक है। This represent expenditure incurred for the purpose of acquiring a fixed asset which is intended to be used over long term for profit earning. Example amount to be paid, वही एग्जांपल वगैरह में एसेट तुमको दिया है। और this represent expenditure incurred to earn revenue of the current period. The benefit of revenue expenses get exhausted in the same year of the occurrence. ठीक है, जिस साल खर्चा करोगे उसी साल उसको कंज्यूम कर लोगे। जैसे रेंट इस साल का दिए तो इसी साल रहोगे किराए से, इलेक्ट्रिसिटी एक महीने के दिए तो एक ही महीने बिजली मिलेगा, एक महीने का मोबाइल रिचार्ज कराए तो एक ही महीने मोबाइल में कॉल में बात कर पाओगे और इंटरनेट चला पाओगे। ठीक है, समझ गए बात, ठीक है। और एग्जाम्पल में रिपेयर्स, इंश्योरेंस, सैलरी, वेजेस, ये सब, ठीक है। बैलेंस शीट और पीएनएल अकाउंट क्या होता है? ये ये फाइनल accounts के दो पार्ट हैं, फाइनल accounts के दो पार्ट है, बैलेंस शीट और profit and loss account. Profit and loss account क्या होता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तुम्हारा वो अकाउंट होता है जो तुम्हारे एक साल का तुमको बिजनेस ने प्रॉफिट अर्न करके दिया है या लॉस अर्न करके दिया है, वो तुमको बताता है। बैलेंस शीट क्या बताता है? तुम्हारी फाइनेंशियल पोजीशन। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तुमको रिजल्ट बताता है और बैलेंस शीट तुमको क्या बताता है? पोजीशन बताता है। पोजीशन मतलब आज तुम्हारे पास कितनी एसेट्स है और कितनी लायबिलिटीज है। आज तुम्हारे पास कितनी एसेट्स है और कितनी लायबिलिटीज है, ये तुमको कौन बताता है? बैलेंस शीट बताता है। जबकि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तुमको तुम्हारे पूरे साल के कारनामे का, जो तो पूरे साल तो बिजनेस किए उस कारनामे का तुमको रिजल्ट्स बताता है। समझ गए मेरी बात? रिजल्ट्स बताता है, ठीक है। तो देखो balance sheet, it is a statement of financial position of the business entity on a particular date. तो ये चीज याद रखना, बैलेंस शीट कब बनती है? पर्टिकुलर डेट। तभी हम बैलेंस शीट बनाते टाइम एज एट थर्टी फर्स्ट मार्च लिखते हैं। क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट उस दिन की बनती है, ठीक है। Um, it includes all assets, liabilities and capital. It is more important to note that the statement exhibit the state of affairs of the business at a particular date only. मतलब सिर्फ एक दिन की ही बात करता है, वो उस दिन की बात करता है जिस दिन ये बनाया हुआ रहता है। It describe that what business own and what the business owes to outsiders, that denotes liabilities and owner that denotes capital. It is presented after incorporating the result profit and loss statement. तो बोल रहा है पीएनएल अकाउंट बनाने के बाद हम इसको बनाते हैं, इसके अंदर हम एसेट, लायबिलिटी और लायबिलिटी में तुम्हारा कैपिटल का जो पोर्शन होता है वो भी अलग से दिखता है यहाँ पर, ठीक है। और बैलेंस शीट उस दिन की क्यों बनती है, ऐसा क्यों बोला जाता है? क्योंकि तुम समझो मेरी बात को, मैं बैलेंस शीट मान लो इकतीस तारीख को दोपहर को बारह बजे बैठ के बैलेंस शीट बनाया, मैं उस टाइम स्टॉक काउंट करके आया तो एक लाख का स्टॉक पड़ा हुआ था, तो करंट एसेट में मैं एक लाख का स्टॉक लिख दिया। सोचो मैं जैसे ही काउंट करके आया, मैं बैलेंस शीट में एक लाख लिखा, बैलेंस शीट टली, accounts खत्म, मैं जाके देखा फक, ये तो अस्सी हजार का स्टॉक बचा है, अभी तो सिर्फ अस्सी हजार का स्टॉक बचा है, बीस हजार का स्टॉक कहाँ गया? बिक गया।
बीस हजार का स्टॉक क्या हुआ, बिक गया। तो जो बैलेंस शीट है ना वो स्टॉक कॉन्सेप्ट पे काम करता है। स्टॉक कॉन्सेप्ट मतलब at a point of time, तो इसीलिए balance sheet on a particular date बनाई जाती है। क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट एक पूरे साल की नहीं दिखाई जा सकती भैया, एक साल की बैलेंस शीट नहीं दिखाई जा सकती, ठीक है। वो एक पर्टिकुलर टाइम की कि इस समय, जिस समय आप बैलेंस शीट बना रहे हो, आपके बिजनेस में कितने एसेट है और कितनी लायबिलिटी है, सिर्फ वो वही बता सकती है। वो पूरे साल में कितने एसेट था, कितना लायबिलिटी था, कितना पे हो गया, कितना आया, कितना गया, वो नहीं बता सकती। वो at a particular point of time बात करती है। कौन? बैलेंस शीट, ठीक है। Profit and loss account, This account shows the revenue earned by the business and the expenditure incurred by the business, so earn debt revenue. This is prepared usually for particular accounting period, which could be a month, quarter, half year, the net or, or a year. The net result of the profit and loss will be showed profit and loss incurred by the business. ठीक है, तो सबसे पहली बात, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तुम monthly, quarterly, half yearly, yearly कैसा भी बना सकते हो। जैसे तुम देखोगे जनरली बैंक का क्वार्टरली स्टेटमेंट आता है। क्यों? क्योंकि बैंक लोग क्वार्टरली भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, तो उनके क्वार्टरली स्टेटमेंट्स भी आते हैं। जनरली बिजनेस को तुम देखोगे या तुम लोग जब अकाउंटिंग करते हो तो तुम देखोगे कि हम लोग ईयरली बनाते हैं। हम लोग पीएनएल अकाउंट कैसा बनाते हैं? ईयरली बनाते हैं। इसमें सारे रेवेन्यू जो अर्न हुई है और जो रेवेन्यू एक्सपेंड, जो उसके बिहाफ में एक्सपेंडिचर हुआ है, basically profit and loss account क्या कॉन्सेप्ट फॉलो करता है? मैचिंग कॉन्सेप्ट। मतलब जो मेरा अर्निंग हुआ है उसी के लिए जो मैं खर्चा किया हूं, मतलब मैं तुम लोग को पहले भी बताया था ये कि जितनी मेरी अर्निंग हुई है, है ना, उतने का। जैसे एक बात बताऊं, मैं दस यूनिट खरीद के लाया दस रुपए वाले, ठीक है, और कितने का हुआ? सौ रुपए का, और उसमें से मैं आठ यूनिट बेच दिया बीस रुपए में, ठीक है, टू सिक्सटीन, एक सौ साठ रुपए। तो मैं अब तुमसे बताऊं मेरे को प्रॉफिट कितना हुआ, मैं पूछा तो तुम लोग बोले भैया एक सौ साठ में आप बेच दिए, सौ रुपए में आप खरीदे थे, this is your selling price, this is your cost price, तो आपका प्रॉफिट हुआ सिक्सटी रुपीज। मैं बोला गलत, तुमने मैचिंग प्रिंसिपल को वॉयलेट कर दिया। कैसे? क्योंकि वैसे तो मैचिंग प्रिंसिपल जब पढ़ेंगे तो उसमें मैं बात करूंगा और अच्छे से, क्योंकि अगर तुम आठ, आठ यूनिट्स का सेलिंग प्राइस ले रहे हो तो तुमको आठ यूनिट का कॉस्ट के साथ उसको कंपेयर करना है। मैचिंग प्रिंसिपल, कहीं ना कहीं मैचिंग प्रिंसिपल ही रीजन है कि क्लोजिंग स्टॉक पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड आता है। क्लोजिंग स्टॉक पीएनएल अकाउंट के, सॉरी ट्रेडिंग अकाउंट के, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड क्लोजिंग स्टॉक आने का रीजन ही मैचिंग प्रिंसिपल है। तो मैचिंग प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर तुम आठ यूनिट्स का सेलिंग प्राइस ले रहे हो एक सौ साठ, तो आठ यूनिट का ही कॉस्ट प्राइस लो अस्सी रुपए, तब तुम्हारा ओरिजिनल प्रॉफिट आएगा जो कि है तुम्हारा कितना, अस्सी रुपए, और दो यूनिट जो बचा है उसको तुम क्लोजिंग स्टॉक में डाल दो। दो यूनिट जो बचा है उसको कहां डाल दो, क्लोजिंग स्टॉक में। तो this is your matching principle, this is the correct way to do the accounting, not the ऊपर वाला जो अबव मैंने बताया, not the above one, ठीक है। तो मैचिंग प्रिंसिपल से ही बनता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कि जितना मेरा अर्निंग हुआ है उसके अगेंस्ट में मैंने जो खर्चे किए हैं उसको सबको मैं लिख लेता हूं, फिर उससे मेरा प्रॉफिट प्रॉफिट। तभी तो तुम सोचो मैचिंग प्रिंसिपल नहीं होता तो आउटस्टैंडिंग वेजेस को प्लस क्यों करते हो? मैचिंग प्रिंसिपल, क्योंकि वो इस समय का खर्चा है, भले पेमेंट नहीं हुई है पर खर्चा इसी समय का है, इसी साल का है। और प्रीपेड एक्सपेंसेस को माइनस क्यों करते हो? तो कभी लॉजिक लगाए उसके पीछे? तुमको सिखा दिया गया कि माइनस करते, क्यों माइनस करते? क्योंकि वो इस पीरियड का नहीं, वो अगले साल का है, प्रीपेड एक्सपेंसेस अगले साल का है। खैर इसके ऊपर मैं अब बात करना ही आगे। लास्ट टॉपिक है ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट, इसको हम समाप्त करके वीडियो को क्लोज करते हैं। देखो Discount can be of two types, discount can be of two types, it may be a trade discount, trade discount और अ कैश डिस्काउंट, ठीक है, it may be a trade discount और अ कैश डिस्काउंट, ठीक है। तो देखो ट्रेड डिस्काउंट क्या होता है, जो कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए मॉल जाते हो, मॉल, तो मॉल में दुकान के सामने लिखा रहता है flat twenty percent off, flat twenty percent off, ठीक है। तो ये क्या है, ये ट्रेड डिस्काउंट है। ट्रेड डिस्काउंट बिजनेसमैन जो लोग होते हैं उन लोग ट्रेड डिस्काउंट काहे देते हैं, कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए देते हैं। क्यों? क्योंकि कस्टमर उसको पढ़ेगा फ्लैट ट्वेंटी परसेंट ऑफ, वो भगते भगते दुकान के अंदर जाएगा। ट्रेड डिस्काउंट सबके लिए अवेलेबल है, ट्रेड डिस्काउंट सब के लिए अवेलेबल है, कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए दिया जाता है और ज्यादा सामान वो खरीदे, इसीलिए तुमको जैसे बोलते हैं ना, पांच शर्ट खरीदोगे तो दो फ्री, तीन शर्ट खरीदोगे तो एक फ्री, ठीक है। तो ये सारी चीजें तुम लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए की जाती है। तो ट्रेड डिस्काउंट के कुछ फीचर्स हैं कि available to all, available to all, मतलब समझो तुम पैंटालून्स की दुकान में गए मॉल में और वहां पर लिखा था ट्वेंटी परसेंट ऑफ, तो एक बात बताओ क्या वो ट्वेंटी परसेंट ऑफ सबको मिलेगा या सिर्फ तुमको मिलेगा? भैया वो सबको मिलेगा। तो यस, अवेलेबल टू ऑल किस लिए दिया जाता है? To attract the customer, attract the customer. और थर्ड इसका ये है कि कभी भी ट्रेड डिस्काउंट को जर्नल एंट्री में शो नहीं करते। जर्नल एंट्री में बुक्स के टाइम, बुक्स में रिकॉर्डिंग करते टाइम जर्नल एंट्री में हम लोग ट्रेड डिस्काउंट शो नहीं करते। तो trade discount is not shown in the journal entry, ठीक है। जर्नल एंट्री में हम कभी भी ट्रेड डिस्काउंट शो नहीं करते। बोलो समझ में आ गई बात? यस। तो बताओ ट्रेड डिस्काउंट क्या होता है? ट्रेड डिस्काउंट भैया वो होता है जो दुकान के सामने लिखा रहता है flat twenty percent off, flat fifty percent off, flat thirty percent off. क्यों दिया जाता है? कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए दिया जाता है, अपनी तरफ खींचने के लिए दिया जाता है। क्या सबको अवेलेबल है? सबको अवेलेबल है भैया। इसकी अकाउंटिंग जर्नल एंट्री में इसको शो नहीं किया जाता पर रिकॉर्ड किया जाता है। एग्जाम्पल मान लो एक लाख का गुड्स है, कॉस्ट है, और इस पे ट्वेंटी परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट है। ट्वेंटी परसेंट का क्या है? ट्रेड डिस्काउंट। तो बीस हजार रुपए माइनस करके मैं अपनी बुक्स में डायरेक्ट अस्सी हजार रुपए रिकॉर्ड करूंगा। डायरेक्ट कितना रुपए रिकॉर्ड करूंगा? अस्सी हजार। मैं ट्रेड डिस्काउंट नहीं दिखाऊंगा, मैं ट्रेड डिस्काउंट नहीं दिखाऊंगा। समझ में आई बात? कैश डिस्काउंट क्या होता है? कैश डिस्काउंट वो होता है जो कि तुम लोगों को दिया जाता है टू मोटिवेट, देखो मैं पहले लिख देता हूं, to motivate customer for immediate payment, ठीक है। तो काहे के लिए दिया जाता है कैश डिस्काउंट? जैसे मान लो कोई कस्टमर आया, मेरा दोस्त आया मेरी दुकान में, अब मेरा दोस्त आया मेरी दुकान में, शॉपिंग वॉपिंग कर लिया, फिर उसके बाद बोलता है भाई पैसा बाद में तू चलेगा। अब मैं दोस्त है यार, दोस्ती यारी में मैं बोल नहीं सकता कि भाई अभी पैसा दे दे, ऐसा मत कर। पापा बैठे हैं, पापा ऐसे गुस्से से देख रहे हैं, ए देखो अपने दोस्त लोग को उधार में बेच रहा है। तो अब मैं क्या बोलूं ऐसा, तो मैं उसको बोला भाई एक काम कर, तू पेमेंट अभी कर दे, तेरे को पांच परसेंट और डिस्काउंट दिलवा देता हूँ, बीस परसेंट तो तेरे को मिल रहा है ना, तेरे को पांच परसेंट और डिस्काउंट दिखा देता हूँ, कैश डिस्काउंट, और ये सिर्फ तेरे को मिलेगा, क्यों, तू इमीडिएटली पेमेंट कर रहा है इसलिए। तो मैं कस्टमर को क्या कर रहा हूं, मैं अपने दोस्त को क्या कर रहा हूं, मोटिवेट कर रहा हूं कि वो तुरंत कैश पेमेंट कर दे, ताकि मैं भी फुर्सत वो भी फुर्सत, पैसा तुरंत मिल जाए, क्योंकि टाइम वैल्यू ऑफ मनी भी कोई चीज होती है, तो पैसा तुरंत मिल जाए तो कहीं और लगाया जा सकता है, बाद में मिले तो फिर वो दिक-, दिक्कत वाला बात हो जाता है कि कॉल कर करके बोलो भाई पैसा दे पैसा दे। तो इसलिए वो सब चीजों को हटाते हुए हम उनको बोलते हैं कि भैया तुरंत पेमेंट कर दो, आपको थोड़ा और एक्स्ट्रा डिस्काउंट हम देंगे, आपको ट्रेड डिस्काउंट भी मिल रहा है, कैश डिस्काउंट भी मिलेगा अगर आप इमीडिएटली पेमेंट कर दिए तो। तो ये क्या है, तुम्हारा कैश डिस्काउंट है, ठीक है। Not available to all, not available to all, सिर्फ ऐसे ही कस्टमर्स को दिया जाएगा जो कैश पेमेंट करने से भागते हैं, जो कैश पेमेंट करने से भाग रहे हैं सिर्फ उन्हीं कस्टमर्स को दिया जाएगा, ताकि उन लोग तुरंत कैश पेमेंट कर दे, ताकि उन लोग तुरंत कैश पेमेंट कर दे। ऐसे ही कस्टमर को पकड़ पकड़ के कैश डिस्काउंट दिया जाएगा। सबको ये कैश डिस्काउंट नहीं देते क्योंकि भाई मोस्ट ऑफ द कस्टमर कर देते हैं कैश पेमेंट। तो नॉट अवेलेबल टू ऑल। और थर्ड है to be shown in journal entry, तो जर्नल एंट्री में इसको शो किया जाता है, यस। तो कैश डिस्काउंट जब भी, भी हम लोग जर्नल एंट्री पास करते हैं, हम लोग कैश डिस्काउंट को शो करते हैं। समझ में आ गई बात? तो कैश डिस्काउंट शो होता है, ट्रेड डिस्काउंट शो नहीं होता। तो डिफरेंस समझ में आया, trade discount available to all है, cash discount not available to all है। ट्रेड डिस्काउंट कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए जाता है, कैश डिस्काउंट कस्टमर को मोटिवेट करता है कि तुम कैश पेमेंट तुरंत कर दो। ट्रेड डिस्काउंट का एंट्री जर्नल एंट्री में नहीं होता, पर कैश डिस्काउंट का एंट्री जर्नल एंट्री में होता है, ठीक है। तो यही है दो चीज, इसको तुम लोग पढ़ लेना, ठीक है। और बाकी सारी चीजें हैं। तो इसके साथ तुम्हारा जो बेसिक्स वाला पोर्शन था वो हम लोग खत्म कर दिए हैं इस लेक्चर में। तुम्हारा बेसिक्स वाला पोर्शन तीन लेक्चर में हमने समाप्त कर दिया। ऑल्दो तुमको थोड़ा बोरिंग लगा होगा, आई एग्रीड, क्योंकि चीजें पढ़ी पढ़ी लग रही होगी तो रिलेट कर पा रहे होगे, पर कुछ भी एक नया चीज सीखने को मिला तो दैट्स समथिंग वेरी गुड, ठीक है। तो I can not skip, like I can not assume guys कि तुम लोगों को चीजें आती है तो मैं तुमको नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है। I have to cover the each and every aspect of your book, so that's why मैंने ये चीजें पढ़ाई तुमको, तुमको आती होगी, दैट्स इज वेरी गुड, और जिसको नहीं आती उन्होंने सीख गए होगे, तो that is although very good, ठीक है। तो इस लेक्चर में लोग इतना ही करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में we will continue. God bless you, take care, bye bye.